नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज जो हम कहानी देखने वाले हैं दोस्तों, वो जिस लड़की की कहानी है उसका नाम है स्टेसी। और स्टेसी हमसे ये कहती है कि कुछ दिन पहले उसने अपने दोस्त को खोया था और उस दोस्त का नाम था एरिक। एरिक उसका मतलब बहुत ही अच्छा दोस्त था। कभी कभी वो मतलब एक दूसरे के साथ शॉपिंग पे वगैरह जाते थे और वो बचपन से मतलब स्कूल से वो एक दूसरे को जानते थे। बाद में क्या हुआ दोस्तों, अचानक स्टेसी एक अलग शहर में मतलब रहने चली गई थी और वहाँ पर अचानक उसको एक बात पता चली कि एरिक जो है वो इस दुनिया में अब नहीं रहा, एक एक्सीडेंट में वो इस दुनिया से चला गया और इसके वजह से उसको बहुत ही ज़्यादा दुख लगा। बाद में स्टेसी ये कहते हैं कि मैंने किसी तरीके से अपने आप को संभाला और उसकी उस वक्त फाइनेंशियल जो कंडीशन थी वो भी इतनी अच्छी नहीं थी और इसलिए स्टेसी हमसे ये कहती है कि वो किसी जॉब के तलाश में थी और उस जॉब को ढूंढते ढूंढते दोस्तों उसको अच्छी जॉब भी मिल नहीं रही थी। और एक दिन वो ये कहती है कि एरिक मेरे सपनों में आया और एक जगह का उसने नाम बताया और कहा कि यहाँ पर तुम एप्लीकेशन करो, अप्लाई करो जॉब के लिए। स्टेसी ये कहते हैं कि मैंने अगले दिन वहाँ पर अप्लाई किया, मुझे नहीं लगा था कि वहाँ पर मुझे जॉब मिलेगी, लेकिन फिर भी एरिक ने इस तरीके से कहा था जिससे उसको पूरा विश्वास था कि उसको ज़रूर वहाँ पर जॉब मिल जाएगी। और बाद में स्टेसी हमसे ये कहती है दोस्तों कि उसको वहाँ पर अगले दिन बुलाया गया और वहाँ पर जब वो जॉब पे चली गई तब जॉब का जो पहला दिन है, कभी कभी कुछ लोगों को उससे बहुत मतलब घबराहट होती है, जो फ्रेशर्स होते हैं उनको और भी घबराहट होती है। तो वैसा ही स्टेसी के साथ हुआ। वो ये कह रही थी कि वहाँ पर मैं बहुत ही ज़्यादा घबरा रही थी, वहाँ पर लोग ठीक ठाक थे, मतलब अच्छे से उससे बात कर रहे थे, लेकिन फिर भी मैं उनसे मतलब कनेक्शन अपना नहीं बना पा रही थी। और पहले दिन वो ये कहती है कि मैं मतलब थर थर काँप रही थी, मुझे समझ नहीं आ रहा था। और उस वक्त दोस्तों क्या हुआ कि वो हमसे ये कहती है कि वहाँ पर एक लेडी अपने दो तीन साल के बच्चे को लेकर आई और वो बच्चा यहाँ पर वहाँ पर मतलब ऐसे जा रहा था। अचानक वो जो बच्चा था दोस्तों उसने अपने माँ का हाथ छोड़ा और वो स्टेसी के सामने आया और वहाँ पर उसने ये कहा कि मैं एरिक हूँ, तुम मतलब तुम्हें ज़्यादा चिंता नहीं करने की ज़रूरत है, तुम अच्छे से यहाँ पर काम करो, यहाँ के लोग तुम्हें बहुत ही अच्छे से मतलब बर्ताव तुम्हें तुम्हारे साथ करेंगे, तुम उसके लिए ज़रा भी चिंता मत करो। और स्टेसी ये कहते हैं कि उस बच्चे के बातों में इतना कॉन्फिडेंस था या फिर इतना अपनापन था, मैं पूरी तरीके से समझ गई कि कुछ वक्त के लिए एरिक उसके मतलब अंदर शायद आया होगा और उसने ये सारे अनुभव या फिर ये सारे जो महत्वपूर्ण संदेश थे वो उसको देने चाहे। और वो जो बच्चा था बाद में मतलब एक दो सेकंड के बाद वो इतना बोलने के बाद वो अपने ही धुन में फिर से वैसे ही खेलने लगा और ये बात इसको बहुत ही अजीब लगी और वो बाद में वहाँ से चला गया। मतलब स्टेसी हमसे ये कहते हैं कि मुझे इन सारी चीज़ों से बहुत खुशी मिली और वो आज मतलब कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छे से उस जॉब से वो मतलब काम कर रही है और अब वहाँ पर मतलब बहुत सारे उसके दोस्त बन गए हैं और बहुत ही अच्छे से वो अपना काम अपना जॉब कर रही है। स्टेसी हमसे ये कहती है दोस्तों कि बहुत बार ऐसी जो चीज़ें होती है वो कभी कभी हम उस पर यकीन नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा ही एरिक के बहुत सारे करीबी लोगों को, उसके घर के लोगों को और उसके दोस्तों को भी उसके बहुत सारे अनुभव मिले। इसलिए हम नहीं कह सकते कि ये पूरी तरीके से हर एक का मतलब एक अंधविश्वास होगा या फिर भ्रम होगा। ऐसी जो चीज़ें होती है बहुत बार हमारे जो अपने हैं वो इसलिए हमारे साथ करते हैं क्योंकि हम अपने मतलब परिस्थिति से गुजरने की कोशिश करें, हम परिस्थिति का सामना करने की कोशिश करें, हम खामखा मतलब ना घबराए। हो सकता है कि आज हमें किसी बात से डर लग रहा है लेकिन कल ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से हो जाए।
तो ऐसी मतलब चीज़ों से आपको ज़रा भी घबराना नहीं है दोस्तों। आपके जो अपने हैं वो हमेशा आपको मार्गदर्शन करते होंगे। बस कैसा है कि हमारा अर्ध जागृत मन अगर जागृत हुआ, जैसे अगर कोई बहुत ही अच्छे से ध्यान करे तो उस इंसान का अर्ध जागृत मन जागृत होगा और उसके बाद वो बहुत ही अच्छे से इन सारी चीज़ों को समझ सकता है। तो आप ज़रा भी चिंता मत करना दोस्तों, आपके जो अपने हैं वो कहीं ना कहीं हमेशा आपके साथ है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पांच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पी डी एफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।